आज के ग्लोबलाइजेशन के युग में संघ की स्वदेशी की बात कितनी उचित है?
स्वदेशी और स्वावलंबन हर देश के लिए हर समय आवश्यक है। स्वदेशी का अर्थ दुनिया से व्यापार संबंध काट डालना नहीं है। भारत का दुनिया के साथ बहुत प्राचीन काल से व्यापारिक संबंध रहा है। परस्पर पूरकता के आधार पर परस्पर सहमति से व्यापार संबंध बनने चाहिए। आज दुनिया का हर देश दुनिया के साथ व्यापार संबंध बनाते हुए अपने स्वावलंबन पर भी बल दे रहा है, यही स्वदेशी है।
क्या भारत के बाहर अन्य देशों में संघ कार्य चलता है?
Rashtriya Swayamsevak Sangh का काम केवल भारत में चलता है, लेकिन संघ के स्वयंसेवक अपने उद्योग या व्यवसाय हेतु जो भारत के बाहर गए हैं, वे वहाँ के लोगों में सांस्कृतिक जागरण और संगठन का काम हिंदू स्वयंसेवक संघ के नाम से कर रहे हैं। ऐसा 35 देशों में काम चलता है। वहाँ के सभी हिंदुओं को एकत्रित करना, नई पीढ़ी को अपने गौरवपूर्ण संस्कृति की धरोहर सौंपने की व्यवस्था करना और जिस देश में वे रहते हैं वहाँ के समाज के लिए सेवा काम करना, यह कार्य हिंदू स्वयंसेवक संघ के माध्यम से स्वयंसेवक कर रहे हैं।